उपस्वापती महोदे जब हम जम्मू कस्मीर के बजट के उपर आज बहस कर रहे हैं और मैं विपक्ष के नेता को सुन रहा था उन्होंने एक बात की हिदायत दे कि हम पुराने विवादों को ना आज छेरें लिए ऐसा करते करते हुए उन सब बातों को कह गए और कॉंग्रेस के सासन में जो कम्या थी उसको छिपाने की जितनी कोशिसे हैं वे करते रहे मैं स्वाइम उन विवादों में नहीं जाना चाहता हूँ लेकिन इस देश की जनता को जानना और समझना परेगा कि 5 अगस 2019 के बाद जो जम्मू कस्मीर की फिजा में परिवर्तन हुआ परिवर्तन आसाधारन परिवर्तन है 370 का जाना सिर्फ कॉंस्टिटिशनल ट्रांस्फॉर्मेशन ही नहीं है जम्मू कस्मीर के इतिहास में 370 का जाना तीन क्रांती का दो तक है पहली क्रांती सामाजिक क्रांती है यह मैं इसलिए कह रहा हूँ उस राज्जी में लगभग 30% OBC के लोग रहते हैं जिनका अब तक कोई काउंटिंग नहीं हुई 10-12% से लोग रहते हैं जिनको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता था सिडूल कास्ट के लोगों को सिफ 2% रिजर्वेशन मिलता था पहली बार जीडी सज नाइधीश जीडी रिटायर्ड नाइधीश जीडी सर्माजी के लोग रहते हैं 2% 7% I'm sorry मैं बताता हूँ आकरे 10% मैं आकरे बताता हूँ आप मैं आखरी बाता हूँ 10% मैं जो कर दिजर्वेशन की बात मैं राजनितिक रिजर्वेशन की बात कर रहा हूँ हमारे आपके बीच जो दूरी है वो दूरी में समाप्त करने जा रहा हूँ उपसभापती महद है पहली बार एक बैकवर्ड कमिशन की अस्थापना हुई है जिस रिजर्वेशन की बात हमारे विपक्ष के नेता कह रहे थे उस रिजर्वेशन के लिए सेडूल कास्ट, सेडूल ट्राइब, OBC और अन्य जो हासिये के लोग हैं उनको रिजर्वेशन देने की मॉडलिटी तैक करने के लिए सेवा निव्रत न्यायधी जीडी स्तरमा जी के नितित में पहली बार बैकवर्ड कमिशन के जिस तरह से अन्य राज्यों में मिलता है उस आधार पर रिजर्वेशन क्यों नहीं मिले और कॉंग्रेस पार्टी ने कभी भी ST, ST और OBC को वह सम्मान नहीं दिया वह सर नहीं दिया जो अन्य राज्यों में मिलता था कॉंग्रेस पार्टी को देश को जवाब देना परेगा पांच अगस 2019 के बाद इस स्थिती को सरकार ने बदल दिया मैंने समाजिक करांती की बात कही थी जम्मू कस्मीर में 3,000 रिफ्यूजी जो पाकिस्तान से आये थे हमारे विप्यक्ष के नेता को जानना समब परेगा उन्हें बताना परेगा कि 3,000 रिफ्यूजी को समान अधिकार क्यों नहीं प्राप्त थे उन्होंने इसी कौन सी गलती की थी उन्हें जम्मू कस्मीर के चुनाओं में मत देने का अधिकार क्यों नहीं था 370 के जाने के बाद उनको वाधिकार दिया गया 370 के जाने के बाद जो दूसरी क्राम्ति हुई उसको मैं कहता हूँ, Democratic Revolution समाजिक क्राम्ति के बाद एक जनतांत्रिक क्राम्ति हुई हम सब जानते हैं जम्मू कस्मीर के लोगतंत्र का मतलब क्या था उस लोगतंतर का जो तातपड ये था मुठी भर परिवार और मुठी भर जम्मु कस्मीर के कुलिन क्या यह बाद दुनिया से छिपी हुई है कुछ परिवारों ने कुछ नेताओं ने जम्मु कस्मीर के लोगतंतर को बंधक बना लिया था चुनाव ही लोगतंतर नहीं है चुनाव लोगतंतर का एक साधन मात्र है This is a tool for a democracy चुनाव के दौरा तो स्टालिन में ही जीत कर आता था चुनाव के दौरा तो हिटलर में ही जीत कर जर्मनी में आया था बास्तो में लोगतंतर का ताफ़र्ज होता है इंपावर्मेंट अफ़र्ज होता है वह लोगतंतर का ससक्ति करन कैसे हुआ विपक्ष के नेता ने बड़े आसानी से कहा कि हम सब रिजनल पार्टी है हम जम्मू में भी हैं लब्दाक में भी हैं और Block Development Council के चुना में हमें 81 सीटे मिली हैं, 217 सीटे इंडिपेंडेंट्स को मिले हैं, 81 सीटों पर भारते जन्ता पार्टी जीती हैं, 8 सीटों पर फैंफस पार्टी जीती हैं, और दूसरी बात में बताना चाहता हूँ, ब्लोग Development Council के चुना में जो यह भ्रम फैलाने की कोशिस हो रही है, कि 4 वोट, 3 वोट, 98 परसेंट वोटिंग ब्लोग Development Council के चुना में हुआ है, आज की सूचना के तंत्र की दुनिया में किसी व्यक्ति को बर्गलाया नहीं जा सकता है, और सदर में कम से कम ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, जिससे आहम लोगों को, और दुनिया के भारत से बाहर बैटे हुए European Union में भारत विरोधी कुछ सिनेटर्स को, कुछ House of Representatives में बैटे हुए लोगों को, यह संदेश जाए, कि जम्मु कस्मि में लोगतंतर नहीं है, हमारी हार या आपकी हार, लोगतंतर की हार नहीं होती है, यह जन्ता की जीत, लोगतंतर की जीत होती है, जम्मु कस्मि में हमने Democratic Revolution लाने का काम किया है? तीसरा महत्तुपूर्य परिवर्टिन हुआ है तीसर 70 के जाने के बाद एक इकवानोमिक रिवालुशन हुआ है आर्ठिक क्रांती हुई है वो आर्ठिक क्रांती क्या है मैं पुरानी बातों में जाना नहीं चाहता हूं लेकिन माने ने अगुलान अभी आजाद जी के बातों को सुनकर मुझे एक बात की चर्चा तो करनी ही पड़ेगी जिसके वे स्वयम भी गवाह रहें जब रज्यपाल का शासन था तो हमने एक रोशनी एक्ट को समाप्त कर दिया था इसके चर्चा मैंने पिछली बार भी जब्मू कस्मीर के बहुत के दोरान भासन में क्या था यह रोशनी एक्ट जब्मू कस्मीर में पावर प्रोजेक्ट के रूप में लाने के लिए धान संग्रह का एक तरीका था सरकारी जमीन पर जो सामानने लोग या कुलीनों ने जो कबजा कर लिया था हो सरकार ने उसका एक रास्ता निकाला एक खास गर पर हम लोगों को वह जमीन उनके कबजे में हैं उनके नाम पर रेजिस्ट्री कर देंगे उनके पॉजिशन में जो जमीन है उन्हें जमीन प्राप्ट हो जाएगा पचिस हजार करोर रुपे कलेक्ट करने क्या अबजेक्टिव था तीन मुख्यमंत्री आए और चले गए तीन मुख्यमंत्री कार्थेक तीन पाठियां आई और गई और कितना कलेक्शन हुआ 76 करोर कलेक्शन करके रह गए पचीस हजार करोर रिक अठ्था करके जम्मू कस्मीन में अनधिक्रित जमीन को बास्तों में देकर उस पैसे से जम्मू कस्मीन में बिजली का बल्व जनाने की जो योजना थी वो लाल्टिन तक ही रख दिया गया 76 करोर में तो हर घर को एक लाल्टिन दी जा सकती थी बल्व नहीं दिया जा सकती तो कॉंग्रेस पार्टी को जबाब देना परेगा जिस तरह से भरष्टाचार जम्मू कस्मीन में हुआ और केंदर सरकार उस भरष्टाचार पर इसलिए नहीं कुछ कर सकती थी कि हमारे हाथ और पैर बने हुए थी 370 जाने के बाद केंदर सरकार के आप 129 कानून जम्मू कस्मीन में लाग हुआ मैं दो कानूनों की चर्चा करना चाहा उपस भापती महज़े जम्मू कस्मीन में आठ लोग दिब्यांग है 1999 में भारत सरकार ने दिब्यांगों के लिए नैस्तर ट्रस्ट बनाये था 1999 से लेकर 2019 तक 20 सालों तक 8 लाख दिब्यांगों तक वह ट्रस्ट नहीं पहुँच पाया पाँच अगस्त के बाद 8 लाख दिब्यांगों को लगा वे भारत के सम्मानित नागरिक हैं भारत के असंविधान उन्हें नागरिक समशता है उन्हें वह सब अधिकार देता है जो पिछली सरकारों ने नहीं दिया राइट टू एडुकेशन जिन बच्चों की बात की जा रहे थी जिस परकार से बच्चे स्कूल खोड़ने के बाद हस्ते कूते स्कूल जा रहे थे जिनके हाथों में पत्थर दिया जा रहा था उनकी हाथों में हमने कुलम और कंपिटर पकराने का काम किया है यह ती हसतर जाने का परिलाम है आई दिन छोटिये बच्चों को सामने रखकर जनकी आयू खेलने कूदने की है जनकी आयू कविता और कहानी पढ़ने की है जनकी आयू कहानिया पढ़ने की है उनसे हम पराजितिग्ये सिर्फ अपना हिद साधने के लिए उनको ट्रोजन होर्स बना रहे थे उपसभापती महोदे दुनिया के इतिहास में इसा नहीं हुआ है कहीं तालिवानियों ने क्या होगा और क्या है लेकिन भारत के इतिहास के लिए वो सरमसार दिन था जब बच्चों को सामने रखकर पत्तर फिकवाते थे और कहते थे सुरच्छा कर्मियों को अब तुम कारवाई नहीं कर सकते हो यह आर्थिक क्रांति क्यों हुई मैं उसका एक और उदाहन देना चाहता हूँ जमू कस्मिर के किसान जमू कस्मिर के जीडीपी में सेव का आठ परसंट जोगदान है लेकिन सेव के साथ वहां मक्का भी होता है वहाँ धान भी होते है वहाँ सबजिया भी होते है मैं अपने कॉंग्रेस के मित्रों को कुछ आंक्रे देना चाहता हूँ और पुरी देश को समझना परेगा कि उन आंक्रों का तातपर ये क्या है भारत सरकार ने 370 हटाया देश के हित में वह हित किसानों का हित था वह आर्थिक क्रांटी का हिस्सा था वह मैं कुछ आंक्रे देता हूँ मक्का का उत्पादन में 10 से 12 कुंटल मक्का का उत्पादन होता था अब जो हस्तक्षेप हुआ है वह पादन बारकर 25 से 30 कुंटल पर हेक्टेर हो गया मक्के का दर 1600 रुपे कुंटल था जो 16,000 रुपे पर कुंटल मिलता था उन्हें पर हेक्टेर अब 26,500 रुपे मिल रहा है मुझे समझ में नहीं आती है जब देश में रोष्णी आती है तो कॉंग्रेस को अंधकार क्यों नेजर आता है और जब देश में अंधकार होता है तो कॉंग्रेस को रोष्णी नेजर आती है जब भी मैं कोई विकास की बात करता हूँ तो Congress को ऐसा लगता इसा कैसे हो सकता है हमने उनकिसानों को तो हमने उनकिसानों को तो भिक्मंगा बना कर रखा था और भारते जंता पार्टी की सरकार ने उनकिसानों को एक सम्मानित अस्थान दिया मैं दूसरा आकरा देना चाहता हूं प्लीज, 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 ऑनमी और तमसर के बने जंट धेना, पहाडी राजय से हूं, जहना सम्मानित, ने प्लीज, प्लीज, आर्लूए वैसरा का देना। तो ये आपने दुगने से ज्यादा पर हेक्टेर मक्का कैसे हो गया वो कैसे क्रिशी के महान वो विद्वान है उद्धर जानकारी मिले तो हमारे राज्य को प्रिशी के बारा से पचीस होना प्लीज मानिने संदर से उसागरा प्लीज ये डिसकसन चलेज़े कोई बात और रिकॉर्ड पर नहीं जाएगा कोई और बात रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड पर नहीं जाएगा जब विपक्स के नेता बोल रहे थे जब विपक्स के नेता बोल रहे थे मैं इसलिए मानिनी संदर से मेरे राज्य से आते हैं और इनी की पार्टी के एक पूर मुख्य मंतरी जानते हैं कैसे सेबों की कमाई भी दसगुना जादा हो जाती है तो मुझे लगते हैं उस दिशार में ना जाएं प्लेस था बताए पाने राकेश दान की खेती की बात मैं करना चाहता हूं अची से एकसी से एकसो कुईंटल पर हेक्टेर और दम एक हजार पे पर कुईंटल किसान को पैसट हजार मैं तो उस भासा में बात कर रहा हूँ जिससे देश को समझ में आए आप चेहर को एड्रेस करें और मानी दुश्व से आगरा है कि यह पीच में बोड़ा हो एकर हो हेक्टेर हो एथार्थ नहीं बदलता है मैं एथार्थ की बात करना चाहते हूं आप तकनिकी की बात करना चाहते हैं असी से एक्सव क्विंटल पर हेक्टेर होता था 25,000 किसानों को मिलता था वह बढ़कर 40 से 50 क्विंटल पर हेक्टेर धान होती थी जिससे किसानों को 13,000 मिलता था पर क्विंटल अब 7 से 80 क्विंटल पर हेक्टियर हो गया है जो किसानों को लगवग 17,000 पर क्विंटल मिलना शुरू हुआ है मैं वेजटेबल्स की बात करना चाहता हूँ 80 से 100 क्विंटल पर हेक्टियर 1000 रुपे के रेट से 25,000 मिलता था अब उनको 1,95,000 पर क्विंटल मिल रहा है यह हांकरे गलत रही है पर हेक्टियर में 1,95,000 पर हेक्टियर में मिल रहा है प्रतेख किसान को 0.35 हेक्टियर में 19,544 रुपे का लाव हो रहा है इन सभी परिवर्तनों से एक हेक्टियर के तिहाई हिस्से में 19,544 रुपे का लाव किसानों को रहा है मैंने जो आर्थिक क्रांती कही उसका एक और बड़ा कारण है नई सरकार ने किसानों की उपज़ को कॉमोडिटी बेस्ट उपज़ कॉमोडिटी बेस्टे प्रोड़क्ट बेस्ट कर दिया है और दूसरा फूड सेक्रेटी में वैल्यू एडिशन किया है इन दोनों कारणों से 0.35 हेक्टियर में किसानों को 27,000 का एडिशनल एडवांटेज हो रहा है जो लोग सहरों से बाहर किसानों तक गाउं तक पहुंची नहीं पाए घाटी तक पहुंच नहीं पाए पहली बार केंदर सरकार के दो दर्जन से अधिक मंत्री गाउं गाउं घाटी घाटी सरक एक एक घर में पहुंचे हिंदुस्तान के टिहास में जम्मू कस्मीर में इतनी बरी संख्या में दिल्ली में बैठे हुई कारजपालीका के लोक कमी जंमु कस्मीर नहीं गये थे, भारत्ये जंता पार्टी की सरकार ने सुनिश्चित किया यहर भूती होनी चाहिए कि नहीं दिल्ली और जंमु कस्मीर के बीच की दूरी जीरो माइल है आपने उसके बीच में घाटी पैदा कर लिया था दूरी के बीच में हमने उस घाटी को समाप्त करके उसको जीरो माइल कर दिया उपस्वापती महोदे एक और महत्वपुर्ण जो परिवर्तन जम्मू कस्मिर में हुआ है जम्मू कस्मिर के पंचायतों को आज लगबग दो हजार करोर से अधिक रुपे है यानि बीच लाख से एक करोर का फंड पंचायतों की सीमा उनकी जनसंख्या के अंसार दी जा रही है जो डारिक्ट ट्रांसफर हो रहा जो सहरी छेतर के लोकल से इंस्टिटूशन्स हैं उनको लगबग एक हजार करोर रुपे दिया जा रहा है ये पैसे तो कम अनुपात में पहले भी नहीं जाते थे लेकिन पैसे पंचायत के पास नहीं जाकर परिवारों के पास जाता था आज वो पंचायत के पास आम आदमी के पास जाए जम्मु कस्मिर की राजिंती में 370 और 35 से के बाद कैसा परिवर्तन हुआ है जो वहां ओफिसर्स अधिकारी काम कर रहे हुन्हें डॉमेसाइल दिया गया जो डॉमेसाइल उन्हें प्राप्त नहीं था क्या यह परिवर्तन आम लोगों के हित में परिवर्तन नहीं है इतना ही नहीं जिन महिलाओं के साथ 35 एक कारण भेदभाव होता था उस भेदभाव को समात्र करना जन हित कारी है या जन विरोधी है पूरी दुनिया में जेंडर एक्वालिटी की बात करने वाले लोग बार बार दूसरों से सवाल करने वाले लोग जम्मू कस्मीर पर लगभग पांच दसक तक शासन करते रहे लगभग तीन पीड़ी की महिलाओं को समान अधिकार से सम्मान से बंचित किया था मैंने पिछले भासन में एक और जिक्र किया था महाभारत में जिस व्यक्ति का उठा काटा गया था बार में की समाज के लोगों को पंजाब से इसलिए लाया गया था कि जम्मू कस्मीर में सफाई कर्मचारियों के हर्ताल के कारण वहाँ सफाई कर्मचारी नहीं थे उनको अश्वासन दे कर लाया गया था कि आप आईए आपको हम अधिकार देंगे सम्मान देंगे लेकिन वह एक लब महाभारत का और उसी एक लब में नाम का लरका पोस्ट ग्रेजियेट करता है पॉलिटिकल साइंस में पोस्ट ग्रेजियेट करता है अच्छे माक्स लाकर पोस्ट ग्रेजियोशन में आता है लेकिन नौकरी में कहा जाता है तुम सफाई करमचैरी ही बन सकते हैegenta पारटी ने पूरी दुनियों को बता दिया है कि अमेरिका में black के साथ discrimination हो सकता है अफिरिका में black and white का discrimination अभी भी हो सकता है लेकिन हिंदुस्तान में किसी भी दलिज समाज के वेक्थि के साथ हिन्दुस्तान के किसी हिस्ते में ص splits नहीं होगा यह नरंदर मधी सरकार का ह्वाले यह नरंदर मधी सरकार का कट्रथ तो है जब हम OBC को सेब्रिब कास्ट सेब्रिबड ट्राय को वेमिन को बराबर का धिकार दे रहे हैं उनको सम्हान दे रहे हैं तो कॉंग्रेस के लोगों को परिशानिया हो रही है 370 के बारे में हमारे विवक्ष के निता ने दो बाते कही जिस बात को पुरे देश को जानना चाहिए यहां ऐसा प्रस्तूत किया गया कि जम्मू कस्मीर के सारे राजितिक दल के निता बंद परे हो जम्मू कस्मीर के विधान सभा में जो एमेले 2004 में थे 2008 में थे उसके चुनाव के बात थे सभी विधायकों की सूची ले लिजे जो पुरुव विधायक है 98 परसेंट लोग सरकों पे गलियों में सभाओं में होटलों में उनमुक्त भूम रहे हैं बंद कौन है जो है ज़िज लोफेंडर से चाहें आवाज से या पथर उखाने बाइज जो हैबिच्व लोफेंडर से 500 से अधिक लोग बंद नहीं है मैं अधिकां सभील ज़िज ज़िज लोफेंडर्स की बात कर रहा हूँ जो बार बार कहते हैं कि पागः पागः जो बारवार कार्थि पागः पागः जी दूबर मेनाद कि कान कि अन्धिद्य कान होगा। प्लीज प्लीज इट नवाटियों को एक करके पढ़ रहे वो नहीं पढ़ना चीए मैंने तो यह कहा कि अदिकांस है विच्छ वेट राजितिक नेता हैं मैं उन्हें पर कटाक्ष नहीं किया मैं कहा हुए इसलिए बंद है उनमें से एक नेता का मैं नाम देना चाहता है नहीं चाहता हूं सदर में नहीं है जोने ने कहा था कश्मीर किसी के बाप की संपत्ती नहीं है और पाकिस्तान से बात करने की तब कोशिश की थी प्योके की बात तब की थी जब पूरा हिंदुस्तान कहता है प्योको के भारत में लाने की बात कहते हैं इस सदर ने दोनों सढनों ने एक सma अमती से प्रस्तावपारित किया, और वहां का एक नहीता कहता है, पुझहे मिला नहीं है पाकिस्टान का, जो लोगे हिंदुस्तान के एकता अखंड़ता पर प्रहार करेंगे, चाहएं पुर्व मुख्यमंत्री हो पुर्व मंत्री हो, पुर्विदाय को हिंदुस्атान की जनता उन्य माफ नहीं करेगी। हिंदुस्तान के एकिता हार खंडता पर हमारी विछार धारा हमारी सरकार हमारी पापी और हिंदुस्तान क के 130 चौर्ण लोग सम्झोता करने के लिए अधायर नहीं है। दूसरी महत्वपुन बात है हमारे विपक्ष केनेता ने कहा आपने 370 को क्यों हटाए उसकी बार-बार चर्चा करने से कोई लाव नहीं है मैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ 1964 में जो प्राइवेट मेंबर फिल आय था जिसकी चर्चा पहले भी माने ने अग्रिम नंत्री जी ने शदन में की थी प्रकाश वीर सास्टृ जी के वह प्राइवेट मेंबर बिल प्रकाश वीर सास्टृ जी विजनावर से आते थे लगभग चार दिनों तक बहस हुई और उस बहस के बाद जो मद्दान हुआ एक बहस के दौरान एक मस्से कॉंग्रेस के भागवज्जा आजाद कॉम्मिस्ट पार्टी के सरोज पांडे समाजवादी लोहिया और मधुलिमे और हम तो थे ही जनसंग तो सभावी के उसे 370 को हटाने का ग्रणी भूवी का निवा रहा था एच्वी कामत और इंदर मलहुत्र जो बड़िष्ट पत्रकार नॉमिनेटर थे सदन में एक मद से 370 को हटाने की बात थे ही कॉंग्रेस पार्टी को हुईब जारी करना पाया हुईब के बाद जो मद्दान हुआ उस मद्दान में लोहिया जी मधुलिमे जी सरोज सरोज पांडे जी सभी लोगों ने एक मस्ट से कहा इसे हटा दिना चाहिए तद काली ग्रिह मंत्री को सास्त्र दिना परा कि हम इसको हटाएंगे प्रकासवीर सास्त्र जी ने तब अपने कंकूर्डिंग स्पीच में कहा था प्रकासवीर सास्त्र जी ने आपके ही इतिहास से मैं आपको आइना दिखा रहा हूँ आप देख लिजे तब की कॉंग्रेस क्या थी आज की कॉंग्रेस क्या है सास्त्री जी देश के प्रधान मंत्री थे तो मैंने इतना ही कहा तीन सो सत्तर हटाने के लिए पूरा देश उनिस्टो चौण सथ में तयार था और प्रकाश्मीर सास्त्री ने एक पंक्ती कही थी आप किस दवाओं में क्यों नहीं हटा रहें आगे आने वाला इतिहास इसे काला धब्बा मानेगा जब सदन में अकवाद सरूप सहमती बनती है जब सभी विचारधाराओं के लोग सभी राधितिक दल के लोग एक मत से किसी प्रस्ताओं के समर्थन में आते हैं और रूलिंग पार्टी पीछे हट जाती है तो मैंने इतना ही कहा वह तो स्वर्णी मद्ध्याय है पांच अगस्त तोहजारोनेश जिसने संविधान के उस धब्बे को हमें समाप्त किया और जम्मू कस्वीर के लोगों को इंपार्वन्मेंट करना शुरू किया एक लोगतंत्र की का ससक्ती करन और हासिय के लोगों का कल्यान welfare of the people और इंपार्वन्ट ओदे पीपल ये 370 के बाद की स्थती है अंत में मैं दो बाते कह करें अपनी बात समात करना चाहता हूं बस दो छोटी बाते कह करें मैं अपनी बात समात करना चाहता हूं उपसभापतिम होदे किसी भी लोकतंत्र के लिए यह जरूरी होता है कि किसी घटना घटने के बाद हम आत्मा लोचन करें जम्मो कस्मीर में लगातार हमारे सुरच्छा कर्मियों की सहाधत होती रही आम लोग मारे जाते रहे सीमा पार से आतंगवादी आते रहे 5 अगस्त 2019 के बाद सुरच्छा कर्मियों की सहाधत में 73% की कमी आई पाकिस्तान पूरी दुनिया घूम गया पूरी दुनिया घूम के प्रचार करता रहा लेकिन उसका कोई प्रवाव नहीं परा जदी कोई प्रवाव है तो भारत के ही कुछ लोगों के उन बयानों से जो जम्मू कस्विने गलत बयानी करके दुनिया को बताना चाहते हैं इसने मैं उन अकवारों को भी आज इस सदन में मैं उन अकवारों की भी निंदा करता हूँ निवाग टाइम्स बासिंटन पोस्ट गार्दियन और रिकॉर्ड में निंदा करना चाहते हूँ यह अकवार भारत की एक ता खंड़ता सुरक्षा पर जिस तरह से गलत फामिया और भरम पहला रहे हैं वो और लोग तंत्र का संबर्धन नहीं है लोग तंत्र का उम्मुल्यन क्या जा रहा है आज मैं चाहता हूँ कि विपक्ष के भी नेता ऐसे अखवारों को अखवार नवीसों की निंदा करें जो बाहर बैटकर पस्ची में बैटकर पूरी दुनिया में भाज का गलत फरचार कर रहे हैं और अंत्ता 370 गया 35 गया अगर बजट के उन प्रावधानों को देखा जाता है शक्षा में साफ्ट में जम्मू कस्मीर के एक करोड लोगों के लिए दो और इंडिया इंशूट और मेडिकल साइंसेज है लगवग साथ से आठ मेडिकल कॉलेजिज है अब और क्या चाहिए अब अर्वन सीलिंग एक्ट भी जाएगा जिन लोगों ने सहरों में बरे बरे जमीन कब जाका रखे है वो जमीन आम लोगों तक जाएगा लोगत अंतर आम लोगों के घर पहुँचा जनत अंतर सम्रिद्ध हुआ जनता का कल्यान हुआ लेकिन कॉंग्रेस पार्टी घर याली आसु भार रही है चुकि वोट वैंक की राधिकी से जमीन कश्मीर को ग्रसित कर रखा हमने उसे उसे मुक्त किया धन्यवाद धन्यवाद डॉक्टर के के सवरा